नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है एक बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। चर्चा करेंगे पाकिस्तान के बारे में। पहले से ही काफ़ी ज़्यादा संकटों में पाकिस्तान चल रहा है और अब नई खबर निकल कर आई है कि पाकिस्तान की जो एयरलाइंस है इसके अंदर काम करने वाली एयर होस्टेस जो हैं वो कनाडा जाकर गायब हो रही हैं। क्या है पूरा मामला, विस्तार पूर्वक समझेंगे। पाकिस्तान फिलहाल राजनीतिक संकट से जूझ रहा है, कोई भी प्रधानमंत्री यहां बनने को तैयार नहीं है। 8 फरवरी को चुनाव के नतीजे आए थे और 8 मार्च को एक महीना हो चुका है। अपने सेशन के माध्यम से आपके साथ साझा किया था हमने कि क्या पाकिस्तान के अंदर मिलिट्री रूल आने वाला है, तो उम्मीद पूरी जताई जा रही है कि आने वाले समय में हो सकता है पाकिस्तान की जो सेना है वो बोले कि तुमसे ना हो पाएगा, अब शासन हम संभालेंगे, ऐसा भी देखने को मिल सकता है। फिलहाल के लिए हम चर्चा करने वाले हैं पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की, जिन्होंने अपनी टैगलाइन के अंदर लिखा हुआ है PIA, Pakistan International Airlines, great people to fly with. ये खुद को महान बताते हैं कि हमारे साथ सभी लोगों को फ्लाई करना चाहिए, हमारे साथ सबको उड़ना चाहिए, great people to fly with. और इनके साथ इनकी एयर होस्टेस उड़ रही हैं, लेकिन लौट कर अपने देश वापस नहीं आ रही हैं। आप देखते हैं तमाम न्यूज़पेपर्स के अंदर जो खबर छपी वो है थैंक यू PIA। अब ये किसने लिखा? तो Pakistani airline cabin crew member leaves note before vanishing. भैया गायब होने से पहले अपनी ड्रेस के साथ एक नोट छोड़कर गई जिसके ऊपर लिखा हुआ था थैंक यू PIA Pakistan International Airlines. अब क्यों लिखा, क्या लिखा, इसको जानेंगे। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस जो है डॉन, डॉन जो है पाकिस्तान का न्यूज़पेपर है, इसकी रिपोर्ट के अनुसार मरियम रजा नाम की जो इनकी क्रू मेंबर थी, 15 साल पहले पीआईए के साथ काम करना इन्होंने शुरू किया था। उन्हें इस्लामाबाद से टोरंटो तक की उड़ान का काम सौंपा गया था। सोमवार को उनकी ड्यूटी इस्लामाबाद से टोरंटो की फ्लाइट में थी, लेकिन मंगलवार को कनाडा लैंड करने के बाद उनका कुछ पता नहीं चल पाया। मरियम की तलाश में अधिकारी उस होटल में पहुंचे जहां वह रुकी हुई थी, क्योंकि जो क्रू होता है जहाज का उनको 5 स्टार होटल की व्यवस्था की जाती है जहां भी ये लोग लैंड करते हैं। लेकिन होटल के कमरे से मरियम रजा की पीआईए की यूनिफॉर्म और एक नोट मिला जिसमें थैंक यू PIA लिखा हुआ था। उल्लेखनीय है कि पीआईए के लिए इस साल यह दूसरी तरह की घटना है। याना मीर, याना मीर का नाम उम्मीद है आपको याद होगा, अपने साथ हमने एक सेशन में साझा किया था। भारत के कश्मीर के अंदर ये रहने वाली हैं और जानी जाती हैं फिलहाल यूके के अंदर बैठकर पूरी दुनिया को जवाब देने के लिए कि कश्मीर में हम पूरी तरह से सुरक्षित हैं। ये भी इनकी फिरकी ले लेती हैं पाकिस्तान की। Pakistani air hostess land in Canada, Canada जाती हैं, leave thank you note in their hotel room and vanish, और गायब हो जाती हैं। Apparently they don't want to Go back working with cash strapped PIA कि भैया PIA पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस जो है, जो फिलहाल कंगाली की स्थिति में है, इनके साथ ये काम नहीं करना चाहती हैं। न्यूज़ न्यूज़ पेपर्स को खोजते खोजते पाकिस्तान का न्यूज़पेपर डॉन जो है, इसने भी एक खबर छापी थी फरवरी 27 2024 में। खबर थी another PIA cabin crew member goes missing from Toronto. अब जो मिसिंग फ्रॉम टोरंटो यहां तक की बात तो ठीक थी, लेकिन जब इन्होंने खबर में लिखा कि अनदर PIA केबिन क्रू, मतलब कुल मिलाकर पहले भी कोई गायब जरूर हो चुकी थी और भी कोई थी जो छोड़ चुकी थी। तो इसके बाद खबर एक और हाथ आई जनवरी 25 2024 की, Pakistan national airlines faces crisis as yet another flight attendant vanished into Canada. अब जो पुरानी खबर थी जनवरी वाली, उसके अंदर भी शब्द का इस्तेमाल किया गया था अनदर, मतलब इससे पहले भी कोई ना कोई क्रू मेंबर इनके गायब हो चुके थे। तो खबर निकलकर आती है दिसंबर 2023 की, flight attendants from Pakistan keep skipping out on return trips after arriving in Toronto, कि जो भी क्रू मेंबर्स हैं वो टोरंटो पहुंच रहे हैं लेकिन वापस पाकिस्तान नहीं आ रहे, वहीं जाकर रुक जा रहे हैं, वहीं जाकर गायब हो जा रहे हैं। फिर निकलकर आए आंकड़े कि 2023 के अंदर सात केबिन क्रू, चाहे मेल भी हो सकते हैं और फीमेल भी हो सकते हैं, कुल मिलाकर सात केबिन क्रू जो थे PIA पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के, वो जो हैं टोरंटो जाकर गायब हो गए। इसके बाद पाकिस्तान के जो स्पोक्स पर्सन हैं पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के, ये भी अपने जवाब देने आते हैं और कितना बेहतरीन इन्होंने जवाब दिया ये सुनना जरूर चाहिए। Strict departmental action will be taken against those who abandon duty and they will be fired from the job. ये कह रहे हैं कि एक बहुत ही कठोर डिपार्टमेंटल जो एक्शन है वो लिया जाएगा और हम इन्हें जॉब से निकाल देंगे। तो भैया मूर्ख टाइप के व्यक्ति हैं ये, मतलब इनको समझ में ये नहीं आ रहा है कि जो लोग खुद से छोड़ चुके हैं जॉब, वो मतलब वो तुम्हें फायर कर चुके हैं, तुम उन्हें आखिर किस प्रकार से अब फायर करोगे। They will be fired from job, किस प्रकार से वो तुम्हारी कंपनी को फायर कर चुके हैं। These individuals will be subjected to serious legal action right away as they get back home, कि जैसे ही ये पाकिस्तान में वापस आते हैं इनके खिलाफ स्ट्रिक्ट लीगल एक्शन लिया जाएगा। तो इनकी जो धमकी है वो ये कहना चाहते हैं कि चले गए हो चले जाते हो, मतलब बुलाने के लिए किसी प्रकार की तैयारी नहीं की जा रही, बल्कि कहा जा रहा है कि अब लौटकर नहीं आना है, अगर लौटकर आए तो तुम्हारे खिलाफ बहुत अच्छा हम एक्शन ले लेंगे। इस प्रकार की बातें इनके द्वारा की गई हैं। तमाम न्यूज़ जो है वो आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर से लोग जाते हैं और कनाडा जाकर चले जाते हैं और वापस लौटकर नहीं आते हैं। अब क्या है कारण, आखिर कनाडा को ही क्यों चुना जाता है, अन्य किसी देश में ये लोग क्यों नहीं रुकते हैं? कारण यहां आपको मिलता है लिबरल असाइलम पॉलिसी।
कनाडा की जो असाइलम पॉलिसी है, जो शरणार्थियों का वेलकम करने की जो पॉलिसी है कनाडा की, वो है बहुत ही ज़्यादा लिबरल। बहुत ही आसानी से कनाडा की नागरिकता मिल जाती है यदि कोई व्यक्ति कनाडा के अंदर चला जाता है। अब कनाडा इतनी आसानी से क्यों दे देता है एंट्री, इसको समझने के लिए भी हमें थोड़ा सा कनाडा का माहौल क्या है, कनाडा की हालत क्या है, वो समझनी होगी। आप देखते हैं ये है वर्ल्ड का मैप। वर्ल्ड मैप के वर्ल्ड मैप के अंदर कनाडा की जब आप पोजीशन देखेंगे तो बीच में इक्वेटर नाम से एक रेखा जाती है, एक काल्पनिक रेखा है इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा एक ऐसी रेखा जिसके ऊपर सूर्य का प्रकाश लगभग लगभग डायरेक्ट ही पड़ता है। इसके बाद ऊपर एक रेखा मानी जाती है जिसको जानते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नाम से, और इसके ऊपर जो क्षेत्र है वो है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। ये जो क्षेत्र है वो ऐसा क्षेत्र है जहां पर पूरी साल में कभी भी सूरज की रोशनी सीधे सीधे नहीं पड़ती है, और कनाडा का लगभग लगभग पैंतीस पैंसठ परसेंट एरिया ऐसा है जो कि टेम्परेट जोन के अंदर आता है। पैंसठ परसेंट कनाडा ऐसा है जहां पर छः महीने तक बर्फ जमी रहती है। पैंसठ परसेंट क्षेत्र ऐसा है जहां छः महीने तक बर्फ जमी रहती है। आपको ये कनाडा दिखाई देता है। जो कनाडा के नीचे वाले क्षेत्र हैं, सिर्फ यही यही थोड़े से क्षेत्र हैं जिनके अंदर अच्छे शहर बसे हुए हैं, जिनको दिखाकर कनाडा के द्वारा प्रचार प्रसार किया जाता है बढ़िया तरह से कि आप कनाडा आइए, आपको बहुत सारी सुविधाएं देंगे। और इसी प्रकार के प्रचार प्रसार को देखने के बाद लोग आकर्षित होते हैं और कनाडा जाते हैं। एक और सवाल मन के अंदर आएगा कि क्या कनाडा के अंदर अपने लोग नहीं हैं जो कि दुनिया भर से ये लोग अपने यहाँ बुला रहे हैं। तो कनाडा की पॉपुलेशन जो है वो लगभग 3.8 करोड़ की पॉपुलेशन, टोटल पॉपुलेशन कनाडा की बताई जाती है कि लगभग 3.8 करोड़ लोग कनाडा के अंदर रहते हैं। और मैं जिस जगह से बैठकर इस सेशन को कर रहा हूं उस स्टेट की जो पॉपुलेशन है वो लगभग 22 करोड़ लोगों की पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश के अंदर रहती है। तो कनाडा एक कितना छोटा सा, कितनी कम पॉपुलेशन वाला देश है वो आप जान सकते हैं। तो लोगों को अपने यहाँ इन्हें बुलाया जाता है। ये एक विकसित देश है, विकास पहले ही कर चुके हैं, अच्छी फैक्ट्रियां इनके यहाँ लगी हुई हैं, लेकिन काम करने के लिए लोग नहीं हैं। लोग नहीं हैं तो लोग आए कहाँ से? तो दुनिया भर के जो देश हैं उनसे आकर्षित करने के बाद लोगों को बुलाया जाता है और बहुत आसानी से नागरिकता उनको दे दी जाती है। आप देखते हैं कनाडा खुद का प्रचार भी कुछ इसी प्रकार से करता है, रिफ्यूजीज वेलकम, कि जितने भी शरणार्थी हैं हम उनका स्वागत करते हैं। Canada the most welcoming country for refugees, कि कनाडा जो है वो सबसे ज़्यादा अच्छा देश है जो कि रिफ्यूजीज का स्वागत करता है। अब स्वागत क्या करता है? असल में इनकी मजबूरी है, इनके यहाँ लोग काम करने को नहीं आते हैं, दुनिया भर से लोगों को ये आकर्षित करके बुलाते हैं, क्योंकि जिन शहरों को इनके द्वारा दिखाया जाता है कि इतने साफ सुथरे बेहतरीन शहर हैं, इन शहरों की साफ सफाई करने के लिए, यहाँ खाना बनाने के लिए, टैक्सी चलाने के लिए, होटल की साफ सफाई करने के लिए, इन बिल्डिंगों के ऊपर चढ़ने के बाद यहाँ झाड़ू पोंछा मारने के लिए, ये सारे काम करने के लिए लोगों की ज़रूरत होती है। और ये जो कनाडा के मूल नागरिक हैं वो ये सब काम करने के इच्छुक बिल्कुल नहीं रहते। इसीलिए लेबर क्लास टाइप के जो लोग होते हैं, पाकिस्तान है, इंडिया, इंडिया भी एक ऐसा ही देश है जहां से इन सब के लालच में बड़ी मात्रा में डंकी रूट अपनाने के बाद लोग अमेरिका और कनाडा के अंदर जाते हैं, बसते हैं। लेकिन पाकिस्तान की हालत जो है भारत से कहीं ज़्यादा खस्ता है। भारत के लोग जाते हैं, अच्छी नौकरियों पर भी वहाँ चलते हैं, लेकिन पाकिस्तान के लोग मोस्टली लेबर क्लास के तौर पर ही जाते हैं। अब ये जो आप देखते हैं flight attendant जो गई हैं यहाँ पर, अब यहाँ कनाडा के अंदर लोगों की कमी है काम करने के लिए। जब एक ट्रेंड flight attendant मिल जाता है इन कनाडा वालों को, तो ये एक ट्रेंड flight attendant का मिल जाना कि आप आइए हमारे यहाँ पर, हम आपको अपनी नागरिकता देते हैं और हमारे यहाँ पर काम कीजिए। हालांकि जो काम है वो सिर्फ इन शहरों में ही नहीं कराया जाता, बल्कि जो पैंसठ परसेंट क्षेत्र जो पूरा जमा रहता है बर्फ से, वहाँ लोगों को भेजा जाता है। पूरे देश के अंदर लोगों से काम लिया जाता है। स्थितियां असल में जो सोशल मीडिया के ऊपर दिखाई देती हैं उनसे बिल्कुल ही विपरीत स्थितियां जो सच में होती हैं वहां दिखाई देती हैं। जीवन इतना ज़्यादा आसान कनाडा के अंदर नहीं दिखाई देता है। कनाडा के द्वारा अपना प्रचार कुछ इसी प्रकार से किया जाता है कि रिफ्यूजीज एंड असाइलम, मतलब शरणार्थियों के लिए हम बहुत अच्छी व्यवस्था करते हैं, रिफ्यूजीज को स्पॉन्सर तक करने की व्यवस्था इनके यहाँ बताई गई है। अब पाकिस्तान से जो लोग पाकिस्तान को छोड़कर जा रहे हैं, वापस नहीं आ रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, एक एक करके कारणों को थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं। पहले कारण के तौर पर देखते हैं पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस जो कहती है great people to fly with, इसकी हालत फिलहाल कैसी है। हालात कुछ ऐसी है कि कर्जे के अंदर पूरी तरह से कंपनी डूबी हुई है। डेट एंड मिसमैनेजमेंट इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि इनके पास पैसा नहीं है अपनी फ्लाइट्स को उड़ाने के लिए। Pakistan PIA spending 48% of revenue on servicing debt, मतलब कुल मिलाकर कर्जा कर्जे की जो किस्तें होती हैं या जो इनके ऊपर जो इंटरेस्ट होता है, ब्याज जो होता है, उसको चुकाने के लिए ही 48 परसेंट जो इनका टोटल रेवेन्यू है उसका खर्चा कर दिया जाता है। और तमाम बार खबरें देखने को मिली हैं कि किसी भी देश के ऊपर से इनकी जब फ्लाइट उड़ रही होती है तो इनकी फ्लाइट को नीचे उतार लिया जाता है कि पहले हमारा पैसा देकर जाओ, जो पेट्रोल डीजल भरवाए थे उसका पैसा देकर जाओ और फिर यहाँ से उड़ान भर सकते हो। न्यूज़ देखते हैं।
Pakistan national carrier forced to ground aircraft amid severe financial crisis. भैया फाइनेंशियल क्राइसिस के चलते इनका एयरक्राफ्ट को नीचे उतार लिया गया। आगे आप देखते हैं, अब तो ऐसी स्थिति हो चुकी है कि इनके देश की जो फ्लाइट है, PIA की जो हवाई जहाज हैं, उनको देशों ने नीचे उतारना भी बंद कर दिया है। कारण है कि यदि उतार लेते हैं तो इनको खाना पीना और खिलवाना पड़ता है, इनको होटल में रुकवाना पड़ता है, तो कम से कम वो खर्चा बच जाएगा, इसके लिए इन्हें अब रोकना तक बंद कर दिया है। Loss making PIA grounds 14 of its 31 aircraft, 31 aircraft कुल हैं, 14 को नीचे जमीन पर खड़ा कर रखा है कि अब पैसा नहीं है इनको चलाने के लिए। हो सकता है आने वाले समय में अरब सागर के अंदर ले जाकर पाकिस्तान इनको डुबा दे कि कम से कम ये नहीं रहेंगे तो इनको चलाने की जिम्मेदारी हमारे ऊपर नहीं रहेगी। PIA के जो स्पोक्स पर्सन है वो बताते हैं कि अब हम जो सैलरी है स्टाफ की वो तक नहीं दे पा रहे हैं, सैलरी भी बहुत लेट जाती है, तो भैया एयरक्राफ्ट के जो क्रू मेंबर्स हैं वो देश ये छोड़कर क्यों ना जाएं। Pakistan approve plan to sell PIA। अब पाकिस्तान के अंदर 8 फरवरी को चुनाव हुआ था, 8 फरवरी से एक दिन पहले की आप ये खबर देखते हैं 7 फरवरी 2024 की, कि PIA को बेचने की पूरी तैयारी इन्होंने कर ली थी। आपके मन में सवाल आएगा एयर इंडिया को लेकर कि एयर इंडिया के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था, लेकिन टाटा ग्रुप आगे आया और टाटा ग्रुप ने एयर इंडिया को एक बहुत ही बेहतरीन कंपनी बनाकर खड़ा कर दिया और आने वाले समय में दुनिया की जो सबसे टॉप मोस्ट कंपनियां होने वाली हैं उनमें एयर इंडिया का नाम शामिल होगा। लेकिन PIA की हालत देखें, कोई इसको खरीदने तक के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि टाटा जो है हर देश के अंदर नहीं होते। अगले कारण की बात करें, पाकिस्तान के अंदर राजनीतिक अस्थिरता। 8 फरवरी को चुनाव के परिणाम आए और अब तक प्रधानमंत्री बनने को कोई तैयार नहीं है। कारण है, इमरान खान कहते हैं कि भ्रष्टाचार हुआ है, भ्रष्टाचार हुआ है, ये खुद को बताते हैं कि हमें ज़्यादा वोट दिए हैं जनता ने। शहबाज शरीफ जो है वो कहते हैं कि हमारे भैया नवाज शरीफ को जो है प्रधानमंत्री बनाया जाए। नवाज शरीफ कहते हैं कि हमें जब वोट नहीं दिए हैं तो हम प्रधानमंत्री आखिर बन कैसे जाएं। और ये जो बिलावल भुट्टो हैं ये कहते हैं कि हमें प्रधानमंत्री नहीं बनना, हमारे अब्बू जान को राष्ट्रपति बना दिया जाए। कोई भी प्रधानमंत्री बनने को तैयार नहीं है बिल्कुल। इसी के चलते वॉशिंगटन अमेरिका के द्वारा भी एक खबर निकाल दी जाती है। ये कहते हैं कांग्रेस या अमेरिका की कांग्रेस यानी कि अमेरिका की जो संसद है वो एक लेटर साइन करके प्रेसिडेंट जो बाइडन को भेजती है और कहती है कि पाकिस्तान के जो चुनाव हैं उसकी इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए कि इसके अंदर धांधली हुई है, धांधली हुई है, इसकी इन्वेस्टिगेशन हम करेंगे। वॉइस ऑफ अमेरिका के अंदर खबर छपती है कि US law makers demand probe into Pakistan electoral rigging allegations की पाकिस्तान के अंदर जो धांधली के आरोप हैं इलेक्शंस में, इसकी जांच की जानी चाहिए। इमरान खान खुद चिल्ला रहे हैं कि इसकी जांच होनी चाहिए, धांधली हुई है, लेकिन पाकिस्तान एक अलग ही रवैये के अंदर लगा हुआ है। पाकिस्तान कहता है कि हम भैया कोई भी अमेरिका का डायरेक्शन को मानने के लिए तैयार नहीं है, हम नहीं मानते कि हमारे यहाँ इलेक्शंस में किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी हुई है। अगले कारण की यदि बात करें, पाकिस्तान के अंदर महिलाओं की जो सिचुएशन है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब सिचुएशन है। जो क्रू मेंबर्स हैं वो भी इसी चलते छोड़कर जा रही हैं। Situations of women girls in Pakistan is critical. Report बताती है कि बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशंस है। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे क्षेत्र ऐसे हैं जहां प्राइमरी स्कूल तक नहीं है, हाई स्कूल मिडिल स्कूल की तो बहुत ही दूर की बात रह गई, प्राइमरी स्कूल की भी कोई बात नहीं है। ऐसे में नाम याद आता है मलाला यूसुफजई नाम की पाकिस्तानी एक महिला का, जो कि फ़िलहाल यूके के अंदर रहती हैं, जिनको नोबेल पुरस्कार तक दिया गया है। इनको भी स्कूल के अंदर पढ़ने की वजह से गोली खानी पड़ी थी, लेकिन अब मलाला यूसुफजई इस पाकिस्तान की जो बच्चियां हैं उनके अधिकार को लड़ने की बजाय कश्मीर कश्मीर चिल्लाना पूरी दुनिया के अंदर शुरू कर चुकी हैं, एक कठपुतली की तरह काम कर रही हैं। पाकिस्तान की अगर बात करें तो 145वां नंबर पाकिस्तान का आया 146 देशों में से, कुल मिलाकर नीचे से दूसरे नंबर पर पाकिस्तान रहा था। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो रिपोर्ट आई थी, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, महिला और पुरुष के बीच में जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन देखा जाता है उसमें पाकिस्तान टॉप करता रहता है। तो महिलाओं के लिए पाकिस्तान के अंदर जो रहने की कंडीशंस हैं वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अब क्यों छोड़कर ये जा रहे हैं पाकिस्तान के क्रू मेंबर्स? कनाडा जाते हैं, जाकर वहीं बस जाते हैं। कोई और अन्य कारण यदि आपको लगता है तो कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।